नमस्कार जड़ न्यूज में आपका स्वागत है से इस पर काम शुरू भी हो जाएगा काशी हिंदू विश्विद्याले के प्राशी नितिहासकार स्वंस्कृतिक एवन पुरा तत्य विभाग की ओर से पंच क्रोशी एरिया का सर्वेक्षर कराये जाने के दोरान बभिनियाओ गाउं में प्राशीन टिला मिला जिस पर 4000 साल से भी पुराने मिट्टी के बर्तन, मंदीर और 2000 साल पुरानी दिवारुप के अवशेस तथा ब्रामे लिपी में लिखे गए अभिलेक मिले है सर्वेक्षर टीम के अगवाई करने वाले प्रोफेसर एकी दूबे ने बताया कि अवशेस ऐसी बस्ती के निशान है जिसका जग्र वारांसी ससंबंधित प्राचिन साहित्ती में मिलता है तिला पुरा तत्विक संपदा से भरा होने से इस इलाके में कभी एक सभिता विक्सित होने का भी पता चलता है ब्यच्चू टीम की रिपोर्ट के आधार पर नई दिल्ली स्थित रास्ट्रे संगर हाले संस्थान के निदेशक डॉक्टर बी यार मडी की अगवाई में टीम ने हाल ही में बहभनियाओ गाओं का दौरा किया तीले पर मिली मुर्तियों व अभी लेखों व अनिसामगरी के प्रारंबे के अधिन के बाद साड़े तीन हजार साल पुरानी सभिता की होने की पुष्टी की है इसके बाद पुरातत्व सरक्षड विभाग ने विच्चु के साथ मिल कर यहां उत्खनन करने का प्लान तयार किया है जो खुदाई का काम करेगी पुरातत्व विशेशग्यों के मताबिक काशी के निकटता के कारण बभनियाओ टेले का खास महत्तु है पुराडिक कथाओं के अनुसार काशी को 5000 साल पहले भगवान शिवने स्थापित किया था हाला कि आधुनिक विद्वानों का मानना है कि यह नगरी 3000 साल पुरानी है भनियाओ गाउ काशी का एक छोटा उपकेंद्र भी हो सकता है जो एक शहर के रूप में विक्सीत हुआ होगा देश दुने से जूड़ी और भी बड़ी खबरे जानने के लिए दे तिरे ये जड़ न्यूज